हाय फ्रेंड्स, आज मैं लेकर के आई हूँ रात के बचे हुए रोटी से एक ज़बरदस्त नाश्ता, जो मैं अपने तरीके से बनाऊँगी। नाश्ता खाने में यम्मी और healthy भी है। देरी न करते हुए चलो देख लेते हैं हमने कैसे बनाया है। ये हमारी रोटी छः से सात है। हम इसको कर देते हैं साइड। अभी हम चलते हैं अपने दूसरे तरफ। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है एक पतीली, उसमें हम डाल देंगे एक लीटर दूध। ये हमारा दूध पैकेट वाला है, आप कोई भी दूध ले सकते हैं। तो मैंने दूध को पतीली में डाल दिया है। अब चलते हैं अपने गैस पर। तो मैं गैस पर आ चुकी हूँ। अब दूध को मैंने गैस पर चढ़ा दिया है। अब हम इसको उबलने के लिए छोड़ देते हैं और जब तक हमारा दूध उबल रहा है तब तक हम रोटी तोड़ लेते हैं। तो इस तरह से हम छोटे-छोटे रोटी को तोड़ लेंगे। आप रोटी को अपने पसंद के रिकॉर्डिंग तोड़ सकते हैं। तो इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़े या तो फिर एकदम बारीक भी कर सकते हैं। तो मैंने इस तरह से सारे रोटियों को तोड़ लिया है और मैं रोटी को कर देती हूँ साइड। और फिर हम चलते हैं अपने दूसरे प्रोसेस की तरफ। और मैंने यहाँ पर लिया हुआ है चौदह से पंद्रह दाने बादाम के हैं और पंद्रह दाने काजू के हैं। इसको मैंने मिक्सी में बारीक पीस लिया है इस तरह से। फिर मैं चलती हूँ अपने गैस पर। तो मैं अपने गैस पर आ चुकी हूँ और मैंने यहाँ पर ले लिया है कढ़ाई। कढ़ाई को मैंने गैस पर चढ़ा दिया है। अब हम कढ़ाई को गर्म होने के लिए छोड़ देते हैं। तो कढ़ाई हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं तीन से चार चम्मच घी। घी को मैंने ज़्यादा रखा हुआ है, घी से ही इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। तो मैंने इसमें दो छोटी के दो छोटी इलायची के दाने डाल दिए हैं और इन इलायची को हम थोड़ा सा चटकने देते हैं। और हम इसमें डाल देते हैं जो मैंने रोटी तोड़ कर रखा हुआ था, इसको हम डाल देते हैं और हम रोटी को गोल्डन फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से हमें गोल्डन फ्राई कर लेना है। रोटी को तब तक भूनेंगे जब तक कि एकदम से सौंधी सौंधी खुशबू ना आने लगे। तो अब हमारी रोटी में सौंधी सौंधी सी खुशबू आने लगी है। अब मैं गैस को बंद कर देती हूँ। चलते हैं अपने दूध की तरफ। तो मेरा दूध भी गर्म हो चुका है, पूरा एकदम फुल उबाल आ चुका है इसमें।
हम दूध को ज़्यादा नहीं पकाएंगे, हमको सिर्फ एक उबाल लेना था। तो दूध हमारा उबल चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं एक कटोरी शक्कर। शक्कर आप अपने मीठे के हिसाब से ले सकते हैं, जितना आप पसंद करें। तो मैंने शक्कर को दूध में डाल दिया है। अब हम शक्कर को गलने तक पकाएंगे। तो यहाँ पर शक्कर भी गल चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं केसर वाला दूध। केसर को मैंने दूध में 10 मिनट पहले भिगा के रख दिया था। अब हम केसर को भी मिलाकर चला लेंगे। तो मैंने यहाँ पर शक्कर और केसर दोनों डाल दिया है। अब हम इसमें डाल देते हैं जो मैंने काजू और बादाम पीस के रखे हुए थे, उसको भी डाल देते हैं। यहाँ पर काजू और बादाम का पाउडर भी मिक्स कर दिया है। इन सभी चीज़ों को मिलाकर हम थोड़ी देर दूध को और पकाएंगे। तो हमारे दूध को 2 से 3 मिनट पकते हुए हो चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं जो मैंने रोटी फ्राई किए हुए थे, इसको हम दूध में डाल देते हैं और इसको भी हम थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। जब तक ये हमारी रोटी नरम नहीं हो जाती है तब तक हम इसको पकाएंगे। दूध को हम पकाते पकाते थोड़ा सा थिक कर लेंगे। तो प्लीज़ जब तक ये हमारा दूध पक रहा है तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक कर दें। तो हमारा दूध पकते पकते थोड़ा सा थिक हो चुका है और ये हमारा नाश्ता तैयार है। अब हम अपने गैस के फ्लेम को बंद कर देते हैं और मैं एक बर्तन में निकाल लेती हूँ। ये नाश्ता हमारा बहुत tasty भी है और healthy भी है, तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो मैंने बर्तन में निकाल लिया है। ये नाश्ता इतना tasty बनता है कि छोटे बड़े सबको बहुत पसंद आता है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। जब भी रात की रोटी बच जाए तो ये मीठी सी रेसिपी बहुत अच्छी लगती है। हमारी ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।